<clears throat> देखिए होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? Homogeneous differential equation, homogeneous का मतलब क्या होता है? तो हमने होमोजीनियस लिक्विड पढ़ा है, होमोजीनियस हेट्रोजीनियस ऐसा होता ना, एक जैसा। तो ये, इसका मतलब जिसकी डिग्री सेम हो, हर टर्म की डिग्री सेम हो। तो इसको पता कैसे लगाएंगे? तो दो तरीके हैं, या तो हर एक टर्म को देख लो, सबकी डिग्री सेम हो जाए तो समझो होमोजीनियस होता है, और नहीं मालूम तो एक तरीका मैं बता देता हूँ। तो पहले एक क्वेश्चन ले लेते हैं, उसी से समझ लेते हैं, डायरेक्ट कोई यहाँ पर हवा में बात करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन पे आओ। जैसे क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर, NCERT exercise कौन सी है? 9.5, NCERT class twelfth 9.5 exercise है। X square plus X Y, X Y D Y है, D Y is equal to X square plus Y square D X. देखो पहले तो ये पता लगाओ क्या वेरिएबल आर सेपरेबल हो सकता है। भाई देखिए प्रॉब्लम ये है ना कि डी एक्स के साथ हम यहाँ अकेला एक्स का फंक्शन लिख नहीं सकते, तो वेरिएबल सेपरेबल नहीं हो रहा, हो रहा है। तो हम पहले तो निकालेंगे D Y by D X, तो क्या आएगा x square plus Y square upon X square plus X Y. अब देखो दो तरीके से पहचानना सीखिएगा, और बेहतर होगा डायरेक्ट पहचान लीजिए आप। देखो ध्यान से, अगर ध्यान से देखिए आप, एक्स कितने ऊपर कितने टर्म है, दो टर्म है, नीचे कितने टर्म है, दो टर्म है। ऊपर जो टर्म दिया है उसका जो है पावर कितनी है, दो है ना, और दूसरे टर्म की कितनी है, और आग-, आगे देखिए कितनी पावर है, इसकी भी दो है, इसकी पावर कितनी है, इसकी कितनी है, पावर ऐड करके देखी जाती है, दो, सबकी दो है, तो ये होमोजेनियस इक्वेशन हो गया जा करके। एक तो ये तरीका हो गया है, सब, सब सेम डिग्री हो।
लैम्डा ज़ीरो हो जाता है।
नहीं लैम्डा की हम बात ही नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर लैम्डा की बात ही नहीं किए, लैम्डा वैम्डा कुछ नहीं, ठीक है। डायरेक्ट पहचान लीजिए, it is homogeneous differential equation. नहीं तो लिखने की जरूरत ही नहीं है। अरे इनकी खोपड़ी है। अच्छा वो अगर होमोजीनियस आपसे कह रहे हैं, अगर वो कह रहे हैं कि शो करिए कि होमोजीनियस है, तब आप यहाँ पर जो है शो कर दीजिए। क्या तरीका होता है कि अगर आप, अगर आप जो है शो करने जा रहे हैं, देखिए to show it is homogeneous, it is homogeneous, तो हम करते क्या हैं, एक्स को किससे रिप्लेस करते हैं, लैम्डा एक्स से, वाई को किससे रिप्लेस करते हैं, लैम्डा वाई से, इसको रिप्लेस कर देते हैं।
ठीक है, करिए रिप्लेस जरा। तो क्या हो जाएगा, d y by d x is equal to, मैंने इसको लिखा लैम्डा एक्स, तो क्या हो गया, lambda square x square plus lambda square y square upon lambda square x square plus lambda x into lambda y, ऊपर से लैम्डा स्क्वायर कॉमन, नीचे से लैम्डा स्क्वायर कॉमन, तो आएगा x square plus y square upon x square plus x y. Actually में लैम्डा ये पहचान देता है कि हम कित-, कितने पानी में हैं। बोले हम दो डिग्री से आए हैं वहाँ अंदर, नीचे भी दो डिग्री से, तभी तो निकल बाहर आएगा। तो लैम्डा की पावर कितनी हो जाएगी यहाँ पर, जीरो। तो आएगा x square plus y square upon x square plus x y. ठीक है, ये पहचान किसकी देता है कि it is homogeneous, so it is homogeneous. अगर आपसे कहा जाए कि show that it is homogeneous तो ये करिएगा, अदरवाइज आप डायरेक्ट लिख दीजिएगा इट इज होमोजीनियस, हो गया। So it is homogeneous, it is homogeneous. अब जरा देखिए ध्यान से, अगर ये होमोजीनियस ना होता, देखिए ध्यान से, अगर ये एक डिग्री का होता तो भाई साहब लैम्डा खत्म ही नहीं हो सकता था। भाई अगर यहाँ से लैम्डा स्क्वायर आता, यहाँ लैम्डा की पावर थ्री हो जाती, तो लैम्डा बचा रहता ना कहीं पर, तो लैम्डा गायब हो गया, तो ये होमोजीनियस हो गया। अब तरीका देखिए क्या होता है, जब कोई होमोजीनियस होता है तो हम यहाँ करते क्या हैं, पुटिंग y को, y को vx मान लेते हैं। Y को क्या मान लेते हैं, vx। V is not constant, v is also the function of x। Y को vx मान लिया तो आपको ये भी तो हटाना पड़ेगा ना, तो इसको डिफ्रेंशिएट करो, तो dy by dx की वैल्यू क्या होगी, फर्स्ट फंक्शन v, x का वन, सेकंड फंक्शन x, v का dv by dx। इसको उठा के कहाँ रख दीजिए, इक्वेशन नंबर वन में, putting this value, putting this value in equation one रख देते हैं। तो यहीं रखते हैं, अभी जरूर जगह है यहाँ पर। क्या बन जाएगा, v plus x d v by d x, y को क्या लिखा है हमने, we x, तो ये क्या हो जाएगा, x square plus v square x square upon x square plus x into v x. ऊपर से कॉमन क्या दिख रहा है आपको, v plus x d v by d x, ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन क्या बचेगा, वन प्लस वी स्क्वायर, नीचे से एक्स स्क्वायर कॉमन क्या बचेगा, वन प्लस वी, ये कैंसिल हो गया, यानी आपका एक्स स्क्वायर का टर्म वहाँ से हट गया। रब कर दें इसको, कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ क्या बचेगा, v plus x d v by d x is equal to one plus v square upon one plus v. इस v को हटाओ और यहाँ माइनस में लिख दो। अगले स्टेप में आपने काट देना कॉपी में, तो आएगा x d v by d x is equal to, यहाँ एलसीएम लेंगे तो आएगा one plus v minus v minus v square, one plus v square upon one plus v, v square v square cut गया, तो आ गया x d v by d x is equal to one minus v upon one plus v. अब इसको रखने के बाद हंड्रेड परसेंट, अब कहीं डेसिमल में 99.9 अलग बात है, ये वेरिएबल आर सेपरेबल बन जाएगा। पूरा v वाले टर्म dv के साथ one plus v upon one minus v d v और ये dx के साथ हो जाएगा, और दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे। ठीक है, अब इंटीग्रल का तरीका कैसे क्या करेंगे आप, इसकी डिग्री वन है ना, तो कोशिश करिए v कैंसिल हो जाए, तो अगर सेम चीज़ ऊपर आएगा तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए माइनस वन कर, माइनस वन कर दो यहाँ पर और प्लस वन कर दो, कोई दिक्कत क्यों, v को निगेटिव लाने के लिए और कुछ नहीं हम कर रहे हैं, upon one minus v is equal to इसको इंटीग्रल एक्स प्लस सी कर दो डायरेक्ट, काम खत्म। सॉरी क्या लिख रहा हूँ, लॉग एक्स प्लस सी कर दो। देखो ये डी वी है, इसमें v निगेटिव है तो वन वन टू कर दो और यहाँ माइनस कॉमन ले लो तो वन माइनस वी हो जाएगा, और ये वन माइनस वी अलग अलग कर दो, d v is equal to x plus log x plus c. ठीक है, पहुंचे यहाँ तक। अब इसका क्या करेंगे, देखो Integration आना चाहिए। इसका क्या करेंगे, वन माइनस वी को अगर कुछ माने आप तो लॉग हो जाएगा माइनस, तो minus two log one minus v minus ये वन आएगा, वन का integral v is equal to log x plus c. V को आपने वाई बराबर क्या माना था, we x माना था ना, तो v क्या हो जाएगा, तो रख दो उठा करके, तो माइनस टू लॉग वी हो गया one minus y by x minus y by x is equal to log x plus c. Calculate करो, minus two log x minus y by x minus y by x is equal to log x plus c. अब देखो आंसर तो यही हो गया आपका, लेकिन फॉर्मेट चेंज हो सकता है, क्योंकि लॉग दो जगह है तो एक तरफ ले आओ। ये माइनस कहाँ जाएगा, माइनस यहाँ हो जाएगा, कैसे हटेगा, ये वैल्यू पलट जाएगी ना, तो इसको हम क्या ले सकते हैं, log x इस x upon x minus y का होल स्क्वायर, इस लॉग एक्स उधर ले आओ, minus log x is equal to c plus y upon x. थोड़ा सा कैलकुलेट कर सकते हैं, देखो लॉग ये आएगा x square upon x minus y का होल स्क्वायर, ये अपान में एक्स आ जाएगा, is equal to x c x plus y upon x, ये एक्स एक्स कट गया तो ये आंसर आ जाएगा log x upon x minus y का whole square is equal to c x plus y upon x. देखो आंसर किस फॉर्मेट में आ रहा है, जरा देखिए यार आंसर का फॉर्मेट देखिए। इन्होंने एक्चुअली में सी को लॉग सी मान लिया है, ठीक है। जब लॉग सी आप मान लोगे तो ये लॉग के पास आ जाएगा, वहाँ क्या बचेगा, अकेला वाई अपान एक्स है, नहीं अकेला वो, वो वाई अपान एक्स बचेगा अकेला, तो जब लॉग हटाओगे तो ई की पावर में आ जाएगी वैल्यू, तो वही आंसर है, ठीक है, कोई फॉर्मेट ले सकते हैं। हमने कहा था कांस्टेंट आपकी मर्जी है, आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक। नोट करिए क्वेश्चन क्या है सेकंड, वाई डैश बोले तो d y by d x is equal to x plus y upon x. Check करना आता है होमोजेनियस, ठीक है, लेकिन अगर हम अलग-अलग देखें तो इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री वन, तो ये कैसा हो गया होमोजेनियस। तो पुटिंग क्या करेंगे, पुटिंग, ये पुटिंग यहाँ कर देते हैं, ये क्योंकि खानदानी पुटिंग है, ये सबके साथ वही यूज होना है, वाई बराबर वी एक्स, और जहाँ d y by d x वहाँ क्या लिखेंगे, v plus x d v by d x, सब में होना है, तो बार बार क्या करें लिख करके, ये पुटिंग ये फेयर वर्क है, सब में लिखेंगे आप, ठीक है। तो putting in equation one, putting in equation one, तो क्या हो जाएगा ये v plus x d v by d x is equal to x plus y को v x upon x, x x cut जाएगा, तो v plus x d v by d x is equal to one plus v हो जाएगा। बाई चांस वी उधर ले जाओ तो x d v by d x is equal to one, v v cut जाएगा, तो यह आएगा d v is equal to d x by x. Integrate कर दो तो क्या होगा इसका इंटीग्रल, इसका हो जाएगा वी, इसका लॉग एक्स। अब चाहो तो लॉग सी लिख दो, और चाहो तो सी लिख दो, तो आ जाएगा v बोले तो y upon x is equal to log c x to base e, और जब लॉग हटाओगे तो क्या आएगा, c x is equal to e to power y upon x. ये भी आंसर हो सकता है। देखो इधर, और x बराबर one upon c e to power y upon x, ये नया कांस्टेंट हो गया, तो x बराबर c dash e to power y upon x हो सकता है। लॉग नहीं भी ले सकते हैं, केवल c लिख सकते हैं, तो फॉर्मेट आपका अलग-अलग हो सकता है। ठीक है,
सर अगर यहाँ छोड़ दें
इन्होंने केवल यहाँ पर c लिखा है तो y upon x log x plus c हो जाएगा, x को उधर ले जाओ तो x log x plus c हो जाएगा। जब आप लॉग c करोगे तो ये केवल c करेंगे, जब आप c करोगे तो ये लॉग c करेंगे, तो बड़ा गड़बड़ है, दोनों में ट्यूनिंग सही नहीं है, गड़बड़ है।
प्रूफ करना होगा तो उसी हिसाब से लाना।
हाँ, प्रूफ करना होगा तब तो वही लाना पड़ेगा ना, वो अपने आप पहचान में आ जाएगा, वही आ जाएगा। और अगर कहीं पर्टिकुलर Solution हो गया तब तो आप सी कहो चाहे लॉग सी करो, आंसर वही आएगा, क्योंकि अल्टीमेटली कांस्टेंट तो वही आएँगे ना। तो ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। देखिए फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है x square minus y square d x plus two x y d y बराबर जीरो। सबसे पहला तो चेक करना है वेरिएबल सेपरेबल है कि नहीं है। क्या y के फंक्शन डी वाई के साथ जा सकते? नहीं जा सकते, क्योंकि ये ब्रैकेट खोलोगे तो ये चिपक जाएगा वाई स्क्वायर के साथ, चाचा हैं प्रभु जी हमें लिवा लो साथ। तो फिलहाल डेढ़ एक्स निकालो, तो क्या आएगा two x y d y is equal to minus x square minus y square d x. D x उधर ले आओ तो d y by d x is equal to minus x square minus y square upon two x y. देखिए पहचानने का तरीका, हमने कहा वो एक्स को लैम्डा एक्स और वाई को लैम्डा कर दो, लैम्डा कैंसिल हो जाएगा। दूसरा तरीका देखिए, कितने टर्म है ऊपर, दो टर्म है ना, इसकी डिग्री टू, इसकी डिग्री टू, इसकी degree two, it is homogeneous. रखेंगे क्या, वो अब पहले से रख चुके हैं। y को क्या रखेंगे, we x, और d y by d x को क्या रखेंगे, v plus x d v by d x. तो रख दो उठा करके यहाँ पर, ये फेयर वर्क होगा। तो ये आएगा v plus x d v by d x is equal to minus x square minus y square को हो जाएगा v square x square upon two x into v x. ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन लेके नीचे के एक्स स्क्वायर से कैंसिल कर दो, तो आएगा v plus x d v by d x is equal to minus, ऊपर क्या बचेगा, one minus v square upon two v. अब देखो ध्यान से, इस v को उधर ट्रांसफर कर दिया हमने, माइनस का v, एलसीएम ले लो, तो x d v by d x is equal to minus one minus minus plus v square minus two v square upon two v. इसको कैलकुलेट करिए तो x d v by d x is equal to आएगा minus one minus v square upon two v.
ठीक है, ऐसा करते हैं माइनस को ही छोड़ देते हैं इसी इलाके में, इसको उधर ले आओ तो आएगा माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये प्लस हो जाएगा ब्रैकेट में, तो यहाँ, यहाँ पर आ जाएगा two v upon one plus v square d v is equal to minus d x upon x. अब जरा इंटीग्रल क्लियर होना चाहिए। <clears throat> क्या दिख रहा है आपको? अगर मैं वन प्लस वी स्क्वायर को टी मानता हूँ तो two v d v d t दिया है ना, तो इसका इंटीग्रल डायरेक्ट क्या हो जाएगा, log one plus v square हो जाएगा ना, टू बेस ई। इंटीग्रल होना चाहिए आपको, माइनस लॉग एक्स। अब पूरा लॉग खानदान है तो हम सी को भी क्या करेंगे, लॉग सी कर देंगे, नहीं करेंगे तो ना करो, तुम्हारी मर्जी। ये लॉग एक्स इधर ले आओ, लॉग सी उधर रहने दो, तो आएगा log one plus v square plus में आएगा ना लॉग एक्स, तो इंटू एक्स हो जाएगा, to base e is equal to log c to base e, इसे बेस ई है, लॉग लॉग हट जाएगा, तो one plus v square x is equal to c. अब वी को गायब कर दो, यहाँ तक पहुँचिए, वी की वैल्यू क्या है, वाई बाई एक्स है ना, तो ये हो जाएगा one plus y square by x square into x is equal to c. एक एक्स स्क्वायर से ले लो, तो x square plus y square upon x बचेगा ना, एक एक्स कट जाएगा बराबर सी, तो x square plus y square is equal to c x. Actually ये सर्कल का इक्वेशन है, नहीं आपसे पूछेगा नहीं, लेकिन सर्कल का इक्वेशन ये है। ठीक, क्वेश्चन जरा खतरनाक टाइप से लिखा हुआ है। X cos y upon x plus y sine y upon x, y d x bracket बाहर, y sine y upon x, x cos y upon x, x d y. तो पहले तो वेरिएबल सेपरेबल तो होगा ही नहीं किसी भी हालत में कि वाई का फंक्शन डी वाई के साथ शिफ्ट हो जाए। देखो वाई अपान एक्स कितने डिग्री का है, जीरो डिग्री का है, काम ही खत्म हो गया। अगर हम मल्टीप्लाई में देखें तो वाई इंटू में आएगा ना, तो एक एक्स वाई आएगा, फिर वाई स्क्वायर आएगा, यहाँ पर एक्स वाई आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा, तो कितने डिग्री का हो गया, दो डिग्री का हो गया ना, यानी ये Homogeneous Differential Equation है, काम खत्म। अच्छा अब क्या करेंगे आप, पहले डी एक्स निकालिए, तो d y by d x इसको उधर ले जाओ, खतरनाक दादा दादा एक किलोमीटर दूरी में तो डी वाई लिखा हुआ है, ये गया ना, तो ये सब ऊपर नीचे आ जाएगा, तो क्या आएगा, x cos y upon x plus y sine y upon x, bracket के बाहर वाई लिखा हुआ है, ये अपान में आएगा, y sine y upon x plus x minus x cos y upon x, bracket के बाहर x लिखा हुआ है। अब आप y को क्या मानेंगे, we x, इसकी जगह क्या लिखेंगे, डायरेक्ट लिख रहे हैं v plus x d v by d x. सावधान, जब y को we x लिखेंगे तो ये x हो जाएगा, ये cos v आ जाएगा ना, v x upon x plus y को v x into sine v, bracket के बाहर y को we x अपान y को v x, v x sine v minus x cos v, bracket के बाहर x, x bracket के बाहर का कैंसिल हो जाएगा। अंदर से कॉमन क्या दिख रहा है आपको, डायरेक्ट कर दें हम। देखो यहाँ से ये x, x कॉमन होगा, यहाँ से x और x कॉमन होगा, कट गया ना। और ये जो v है ना, ये v उधर जाके माइनस हो जाएगा। इतना डायरेक्ट कर सकते हैं ना आप, लेकिन आप अपने स्टेप में नहीं करेंगे, अपने स्टेप में इसको शो करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, x d v by d x is equal to, अब इस v को अंदर लाएंगे और ब्रैकेट खोल देंगे एलसीएम लेकर के, तो क्या आएगा, v cos v plus v square sine v, ये उधर जा रहा है, minus v square sine v minus v cos v, ए, नहीं प्लस हो जाएगा ये, वही हमने कहा सब कुछ कटा जा रहा है, मतलब लफड़ा क्या है, upon v sine v minus cos v, यही आएगा ना। V square sine v cancel हो जाएगा, v cos v two times आएगा, नोट करिए इसको। तो ये क्या बचेगा, x d v by d x is equal to, ऊपर क्या आएगा, two v cos v upon v sine v minus cos v. अब चूंकि सबको v के साथ लाना है तो v sine v minus cos v upon two v cos v का इंटीग्रल यहाँ क्या हो जाएगा, d v is equal to d x by x. अब डी एक्स को लग रहा था टू मेरे साथ छोड़ देते, जा बेटा मौज करो। डी एक्स करेगा ये वी का इतना बड़ा खानदान है और हमको अकेले टाइगर उसमें छोड़ दिया अपने सब दोस्तों के साथ हटा करके। ज़रा ध्यान से देखिएगा, अब बताओ इसका इंटीग्रल कैसे करें, ध्यान से देखिए। हम्म, मुझे नहीं मालूम कैसे किया जाएगा। साइन सही है सबके,
नीचे वाले को टी
नीचे वाले को टी मानो तो क्या आएगा, मान लेते नहीं, पता नहीं क्या होगा ना, हमने मान लिया t, let v cos v को हमने टी मान लिया, ठीक है। वैसे अलग अलग भी कर सकते थे, इसको अलग अलग कर दो, यही तो डिस्टर्ब कर दिए, टी मान लो टी मान लो। अच्छा अगर टी मान ही ले, नहीं अगर देखने में क्या दिक्कत है, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन कॉस वी का माइनस साइन वी और प्लस कॉस वी और वी का वन माइनस का वन ले लो, नहीं चलेगा। अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फर्स्ट फंक्शन कॉस वी का क्या होगा, माइनस साइन वी और प्लस कॉस वी और वी का वन हो जाएगा, d v is equal to क्या हो जाएगा, डी टी। यहाँ पर माइनस लफड़ा है ना, तो माइनस कॉमन ले लो, तो क्या आएगा, v sine v minus cos v d v is equal to d t. तो ये माइनस कहाँ हो जाएगा, यहाँ जाएगा। ये कहेंगे हाँ देखा हमें कह रहा था, हाँ मैं भी यही पता, हम नहीं कह रहा था कुछ, रख दो। सो बाई क्वेश्चन वन, जो भी क्वेश्चन ये हो, हम फिलहाल वन डाल लिया है, ये क्या हो जाएगा, minus one upon t d t हो जाएगा ना। इधर क्या हो जाएगा, two integral one upon x d x. अब इंटीग्रेट कर दो, इधर क्या हो जाएगा, माइनस लॉग टी, यह क्या हो जाएगा टू लॉग एक्स। अब सब लॉग फैमिली के हैं तो लॉग सी भी लॉग फैमिली का हो जाएगा, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट किया जाए, इसको इधर ले आओ तो आएगा minus log t minus two log x is equal to log c, है ना। अब जरा देखिए ध्यान से, जानबूझ के इन दोनों माइनस को हटाया और यहाँ लगा दिया, तो सी वाला गरीब गरीब गुरबा आदमी वो तो मान जाएगा सब में। ये क्या हो जाएगा, ये, ये टू हट के एक्स स्क्वायर आएगा ना, तो ये लॉग टी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा, इसको हम चाहें तो लॉग सी डैश लिख सकते हैं, माइनस हटा सकते हैं ना भाई, माइनस को ले जाएंगे सी के इनवर्स में, बन जाएगा वन अपान सी, उसको मान लेंगे सी डैश, तो लॉग हटा दो, तो t x square is equal to c dash. T किसको माना था आपने, टी माना था आपने v cos v into x square बराबर सी डैश। We क्या है, वाई अपान एक्स, तो ये हो जाएगा y upon x cos y upon x into x square is equal to c dash. इस एक्स से इस एक्स कट गया, एंगल से ना काट देना, ये कॉस का एंगल है, तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ लिखे दे रहे हैं, ये आएगा x y cos y upon x is equal to c. This is your answer. Format अलग अलग हो सकता है, वैसे यही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, देखिए ध्यान से, अगर हम होमोजेनियस प्रूफ करना हो तो क्या तरीका बताया गया, लैम्डा एक्स लैम्डा वाई रखोगे तो देखो अगर यहाँ लैम्डा एक्स रखोगे, यहाँ लैम्डा वाई रखोगे, यहाँ लैम्डा एक्स रखोगे, यहाँ लैम्डा एक्स रखोगे, लैम्डा कॉमन ले लोगे, उधर जाके जीरो हो जाएगा, गायब होगा लैम्डा।
यहाँ lambda x upon lambda y, lambda cut जाएगा, यानी कुल मिला के पूरे लैम्डा हट जाएंगे। और लैम्डा का हट जाना क्या शो करता है कि होमोजीनियस है। तो अगर आपसे कहा जाए प्रूफ करिए, अदरवाइज पहचाने कैसे? देखो अगर लॉग के अंदर वाई अपान एक्स लिखें, इसकी डिग्री जीरो है ना, तो इसका काम खत्म। इसकी डिग्री कितनी है? वन। इसकी डिग्री कितनी है? वन। इसकी डिग्री कितनी है? वन। सबकी डिग्री कितनी है? वन। तो ये होमोजीनियस हो गया। जब तक आपसे कहे ना शो करिए तब तक आप वेल मुझे मार नहीं कहेंगे, आप सिंपली ऐसे कर दीजिए। अच्छा, अब क्या तरीका है, क्या वेरिएबल सेपरेबल हो सकता है? नहीं हो सकता है, क्योंकि घुसा इसके अंदर निकलेगा नहीं। तो पहले डी वाई डी एक्स निकालिए, तो डी वाई यहाँ से कॉमन ले ले, यहाँ से ले ले डी वाई कॉमन, क्या बचेगा अंदर? बचेगा x x log y upon x minus two x is equal to minus y d x. D x उधर ले आओ तो आएगा d y by d x is equal to minus का y upon x log y upon x minus two x. ये तो आप पहचान गए थे होमोजीनियस है। वाई को आपने क्या मान लिया? We x मान लिया। D Y D x क्या मान लिया? V plus x d y d x मान लिया। लग दो, ये क्या हो जाएगा? We plus x, हमने वो यूनिवर्सल एक मान लिया है, ठीक है, माइनस वाई को we x माना अपान एक्स लॉग ये वी हो जाएगा ना, minus two x, x x common लेके यहाँ से कट जाएगा तो क्या बचेगा, और इस वी को उधर माइनस कर दो, माइनस का वी, इतना डायरेक्ट कर सकते। कैसे करेंगे इसको? तो ये तो हो गया आपका x d v by d x is equal to, देखिए यहाँ से माइनस कॉमन ले लेते हैं, फिलहाल पहले कॉमन ले लेते हैं। तो जो कॉमन लिया हमने, या एक काम और कर सकते हैं, देखिए हम इस स्टेप को देखते हैं, इस माइनस को हटा देते हैं, तो ये वी अपान ये उल्टा हो जाएगा, ये टू माइनस लॉग वी हो जाएगा, ज़्यादा ठीक रहेगा ना, और ये वी उधर जाके माइनस का हो जाएगा, चलेगा। यानी हमने इस माइनस को पहले एडजस्ट किया, बाद में इस वी को उधर ट्रांसफर किया, ठीक। अब एलसीएम ले लीजिए उठा करके, तो क्या आएगा x d v by d x is equal to, ये एलसीएम लिया तो क्या आएगा v minus two v minus minus plus v log v upon two minus log v. हम्म, ये आ रहा है कैमरे में, आ रहा है, देखिए तो क्या आ गया x d v by d x is equal to, ये कितना आएगा v minus two v minus v हो जाएगा, तो minus v plus v log v upon two minus log v. अब चूंकि पूरा वी का फंक्शन है तो वी को फंक्शन को डी वी के साथ ले आओ, तो क्या आएगा टू माइनस लॉग वी, और इसको अपान में लाने के पहले वी कॉमन ले लो, तो आएगा minus one plus log v d v is equal to, ये आएगा डी एक्स अपान एक्स, और इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। अब देखिए इधर अब करते हैं, देखिए इसको क्या करें हम, जरा इसको देखिए, ये चीज ये सेम हो सकती है। कैसे? इस टू को लिख दो वन प्लस वन चलेगा, और माइनस लॉग we कर दो, और अपान ये आएगा we bracket में minus one plus log v कर दो, ठीक, डी वी कर दो। इंटीग्रेबल करना पड़ेगा ना, एक्चुअली लॉग we को लॉग we से कैंसिल करना चाहते हैं हम, और इसको हम फिलहाल अभी इंटीग्रल नहीं कर रहे हैं, डी एक्स अपान एक्स। ज़रा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर minus one plus log v है तो वन तो लिखा रहने दो, यहाँ से माइनस कॉमन ले लो तो ये आ जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा लॉग we minus one हो जाएगा। और ये जो लिखा है ना, ये भी तो सेम चीज लिखी हुई है ना, तो ये अपान में हो गया आपका v, ऐसा करो उल्टा लिख दो, log v minus one d v is equal to integral d x upon x, है ना। इसको अलग अलग कर दो, वन के नीचे अलग कर दो, इसके नीचे अलग कर दो। तो जब वन के नीचे करोगे तो क्या आएगा, one upon v log v minus one, और माइनस इसके नीचे करोगे तो केवल वन अपान वी बचेगा, है ना। ये हो जाएगा d v is equal to integral d x upon x. थोड़ा सा एक दिमाग लगाइए यहाँ पर कि इसका इंटीग्रल तो लॉग we हो जाएगा, है ना। इसका जब इंटीग्रल करेंगे, इसको अलग अलग कर दो, integral one upon v in bracket log v minus one d v अलग कर दिया और माइनस इसका लॉग we direct कर दिया। देखो लॉग लिखते वक्त मॉड लगाते हैं, क्योंकि लॉग निगेटिव अनडिफाइंड है तो मॉड लगाते हैं, हम मॉड लगा नहीं रहे हैं, बहुत सारी लाइनें हो जाएंगी इसलिए हम नहीं लगा रहे हैं। और is equal to one upon x का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स। अब चूंकि सब लॉग है तो भाई साहब यहाँ लॉग सी भी हो जाएगा। अब इसको कैसे इंटीग्रेट करें, साफ साफ दिख रहा है <clears throat> कि अगर लॉग we minus one को टी मान लें तो इसका differentiation one upon v d v लिखा हुआ है, तो मान लेते हैं, मानना पड़ेगा, ये फेयर वर्क है तो करना पड़ेगा आपको। तो हमने क्या किया, लेट कर लिया यहाँ पर लॉग we minus one को टी मान लिया, जिसका one upon v d v is equal to d t हो जाएगा। देखो one upon v d v d t हो गया, तो ये क्या बन गया, ये बन गया d t upon t minus इसका इंटीग्रल ऑलरेडी है ही है, log v is equal to log x plus log c. बहुत सारे लॉग हो गए, अभी लॉग हटेगा नहीं, ठीक है। इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा लॉग टी, लॉग टी और टी का मान भी रख दें, टी का मान क्या है, log v minus one minus log v बराबर log x plus log c. अब इसको कैलकुलेट करें, इससे बेहतर है कि हम v की वैल्यू पहले रख देते हैं, ठीक है। अच्छा ये जो लॉग है ना, ये बड़ा खतरनाक टाइप का लॉग है और ये बेचारा बड़ा सस्ता मुद्दा है, इसको उधर कर दो पहले, ठीक है। तो ये आप हो जाएगा log Log v minus one is equal to, ये जाएगा तो आएगा log v plus log c plus log x, <clears throat> ये सिंगल लॉग हो जाएगा तो आएगा लॉग सी वी एक्स, और इधर भी क्या लिखा है log log v minus one. अगर हम एंटी लॉग ले लें तो ये वाला लॉग हट जाएगा, हटा दीजिए, तो क्या बनेगा ये, ये बन जाएगा log v minus one is equal to C V x. अब v की वैल्यू क्या है भाई, y बराबर वी एक्स माना है ना, y को हमने क्या माना है वी एक्स, तो v की वैल्यू क्या है y अपान x रख दो उठा करके, तो ये क्या बन जाएगा log y upon x minus one is equal to c into y upon x into x, x x cancel हो गया, तो आ गया log y upon x is equal to one plus c y. तो एक तो ये इस y थोड़ा अच्छा लिखिएगा, एक तो इस फॉर्मेट में आप आंसर को छोड़ सकते हैं, और चाहो तो इसको आप लॉग के फॉर्म में लिख दो, या सॉरी ई की पावर में लिख दो, यही आपका आंसर है। तो this is question number 9, ठीक है। सभी को नमस्कार। फिर बीच में मैं आ गया, क्यों? वही दिक्कत कि ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस जब हम पढ़ा रहे थे तो जो क्वेश्चन पढ़ाए वो वीडियो बनाया, और जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं वो अब हम अपलोड कर रहे हैं इसमें, ठीक है। इसलिए बीच में नमस्कार, पहले नमस्कार नहीं हो पाया था, ठीक है। अब इसमें हम क्वेश्चन नंबर बात करेंगे थर्ड की। देखिए <clears throat> अब ये होमोजीनियस मेथड तो बता चुके हैं हम, ठीक है, लेकिन जरा डिटेल में देखिएगा। क्वेश्चन है x minus y, x minus y d y minus d y minus x plus y d x is equal to zero. देखो सबसे पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि क्या वेरिएबल आर सेपरेबल हो सकता है, नहीं हो रहा है, कि x के टर्म डी एक्स के साथ, y के टर्म डी वाई के साथ आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं। तो आप निकालो d y by d x, तो d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, यह जाएगी x plus y upon x minus y. अब हम इसको डिटेल में आपको बताएंगे कि इसको होमोजीनियस कैसे प्रूफ किया जाए। तो हर क्वेश्चन में आप ये लगा सकते हैं। हम इसका नाम दिए दे रहे हैं एफ एक्स वाई। तो पहले हम ये प्रूव करेंगे होमोजीनियस है कि नहीं है। क्या तरीका हमने बताया था, बताया गया था कि putting lambda x in the place of x, in the place of x, और lambda y in the place of y. Lambda x रख दीजिए एक्स की जगह, लैम्डा वाई रख दीजिए वाई की जगह। अगर इसमें लैम्डा की पावर जीरो आ जाए, लैम्डा हट जाए और ये फंक्शन दोबारा आ जाए, तो हम कहेंगे ये जीरो ऑर्डर का Differential Equation है, नहीं जीरो ऑर्डर नहीं है, जीरो डिग्री का। तो रखो उठा करके, तो ये क्या आएगा d y by d x is equal to, ये हो जाएगा lambda x plus lambda y upon lambda x minus lambda y. यहाँ से लैम्डा कॉमन, नीचे से लैम्डा कॉमन, बचेगा x plus y upon x minus y. तो ये लैम्डा की पावर जीरो हो गया, ये एफ एक्स वाई हो गया।
हो गया। तो यानी कि लैम्डा यहाँ से हट गया एक तरीके से कहिएगा। अगर लैम्डा हट जाता है तो हम क्या कहेंगे कि ये एक जीरो पावर, जीरो पावर का होमोजीनियस इक्वेशन है। तो ये तो प्रूफ हो गया कि होमोजीनियस है। तो ये सभी क्वेश्चंस में आपको करना है, हम एक में करके दिखा देते हैं, ठीक है। अच्छा, आप क्या करेंगे, होमोजीनियस है तो क्या करेंगे, तो तरीका ये बताया गया, ये नहीं करेंगे फिर रब कर देंगे इसको, इसको इक्वेशन वन डाल दिया। अब पुट क्या करेंगे, पुटिंग भी एक बार हम बता रहे हैं, putting y is equal to v x समय रखना है। तो d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, v plus x d v by d x, कहाँ रखेंगे, इन इक्वेशन वन, यहाँ पर रख देते उठा करके, बस काम खत्म। ये आपको आना चाहिए, रेस्ट इज द कैलकुलेशन। तो इसकी जगह क्या रखेंगे, v plus x d v by d x is equal to x, x हो गया, y को we x लिख दीजिए, x x हो गया, y को माइनस we एक्स कर दिया, ऊपर नीचे से x कैंसिल हो जाएगा, तो आएगा v plus x d v by d x is equal to one plus v upon one minus v. अगले स्टेप में इस v को हटाएंगे और माइनस कर देंगे, ठीक। यहाँ एलसीएम ले लीजिए, तो आएगा x d v by d x is equal to, LCM लोग क्या आएगा, one plus v minus v minus minus plus v square upon one minus v, ये कैंसिल हो गया, तो ये क्या बचेगा, ये बचेगा आपका x d v by d x is equal to one plus v square upon one minus v. अब ये बनेगा वेरिएबल आर सेपरेबल। क्या करेंगे, डी वी के टर्म v के फंक्शन डी वी के साथ, ये पूरा इधर ले आओ, तो one minus v upon one plus v square d v अलग हो गया, इंटीग्रेट करेंगे, is equal to d x upon x अलग हो गया, इंटीग्रेट करेंगे। अब ये इंटीग्रेशन आपको आना चाहिए, ठीक है। क्या करेंगे इसको, पहले अलग अलग करो, one upon one plus v square d v अलग कर दो, minus v upon one plus v square d v अलग कर दो, और integral d x upon x अलग कर दो। जानबूझ के हम फिलहाल कांस्टेंट नहीं लिखे और जानबूझ कभी इसका इंटीग्रेट हमने नहीं किया, ठीक है। तो पूरा कैमरे की जद में आ जाए। देखिए इसका तो टेन इनवर्स वी है, इसका हमको नहीं मालूम अभी, तो v d v upon one plus v square और इसका लॉग एक्स है, और सी को हम चाहें तो लॉग सी प्लस कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आइए, <clears throat> आपको साफ साफ दिख रहा है अगर डिनोमिनेटर को टी मान लिया जाए तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है, मान लेते हैं। तो हमने क्या किया, लेट कर दिया वन प्लस वी स्क्वायर को टी मान लिया, तो इसको क्या आएगा, two v d v is equal to d t. तो जहां वी डी वी है वहां क्या लिखेंगे, डी टी बाई टू, तो यहां पर हम लिखेंगे डी टी बाई टू, ठीक है। लिखिए जरा वैल्यू, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों। देखिए इसकी वैल्यू क्या आई, d t upon two upon t is equal to log x plus log c. देखिए कांस्टेंट में लॉग लगाना या न लगाना आपकी मर्जी है, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अब देखो ये आ जाएगा tan inverse v minus one upon two, इसका हो जाएगा लॉग टी, और टी का मान रख दीजिए one plus v square is equal to log x plus log c. अब देखिए इस one upon two log v square को हम चाहें तो उधर ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है, कर दीजिए उधर ट्रांसफर, लेकिन एक लफड़ा यहाँ पर ये आएगा, करो अच्छा उधर, तो क्या आएगा, ये आएगा tan inverse v is equal to half log one plus v square plus में जाएगा ना, plus log x plus log c. देखिए ऐसा करते हैं, टू ले लेते हैं यहाँ पर एलसीएम, है ना, तो ये यहाँ भी टू बन जाएगा, यहाँ भी टू बन जाएगा, और ये टू हट के यहाँ पर आ जाएगा, तो आ गया टू टेन इनवर्स वी बराबर, अच्छा ये <clears throat> टू हटाओ जरा, तो आएगा log one plus v square plus log x square plus, अब लॉग सी स्क्वायर की बजाय सी डैश कर दो, क्योंकि सी लिखो सी स्क्वायर लिखो तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, तो ये लॉग हट जाएगा, सिंगल लॉग आएगा, one plus v square into x into c dash, और यहाँ क्या आ गया two tan inverse v, v का मान रख दो, तो टू टेन इनवर्स वी बोले तो वाई अपान एक्स, वाई को वी एक्स माना है ना, इज इक्वल टू लॉग यह जाएगा one plus y square upon x square into c dash x. C dash लिखो सी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, एक्स स्क्वायर एलसीएम लोगों एक एक्स कट जाएगा, तो आ गया log x square plus y square c dash upon x is equal to two tan inverse y upon x. आप आंसर को इस फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं, और आप चाहें तो टेन को उधर ले जाने से कोई फायदा नहीं है, इसी फॉर्मेट में आप छोड़ दीजिए आंसर, ठीक है। एक गड़बड़ हो गया है, ये एक्स स्क्वायर है ना, यहाँ एक्स स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ एक्स स्क्वायर कर दीजिए, ये पूरा एक्स स्क्वायर कर जाएगा, एक्स गायब हो जाएगा, ठीक है। सी पे कंफ्यूज ना होइएगा, सी अलग भी रह सकता है, इसके अंदर रह सकता है, ये बहुत सर्वे सर्वा है, ठीक है। It is question number third. Question number fourth चूंकि पीछे वीडियो हो चुका है, ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है।
X square d y by d x is equal to x square minus two y square plus x y. तो हमने एक्स स्क्वायर इधर शिफ्ट कर दिया, आप तो देखिएगा। अब ये होमोजीनियस है कि नहीं है पहचानने के दो तरीके। एक तो हमने वही कहा कि x को लैम्डा, x को हम लैम्डा x पुट कर देते हैं और y को हम लैम्डा y पुट कर देते हैं, ठीक है। अगर हम ऐसे पहचानना चाहें, ये पहला टर्म कितने डिग्री का है, टू, दो डिग्री का, ये दो डिग्री का है। जब एक्स वाई मल्टीप्लाई होता है तो डिग्री को प्लस करके देखते हैं, ये दो डिग्री का, ये दो डिग्री का, तो अल्टीमेटली सभी टर्म दो डिग्री के हैं, ठीक है। अब ऊपर दो डिग्री, नीचे दो डिग्री, तो जीरो डिग्री हो गया, तो ये होमोजीनियस है, पहचान में हमारे आ गया। लेकिन हम तो कैलकुलेशन करना चाहते हैं, रखो टू वैल्यू उठा करके, तो x को लिखो लैम्डा x और y को लिखो लैम्डा y, लैम्डा गायब हो जाना चाहिए और सेम चीज़ आ जानी चाहिए। तो यहाँ लैम्डा x करो क्या आएगा, lambda square x square minus two lambda square y square plus lambda x into lambda y upon lambda square x square. ऊपर से लैम्डा स्क्वायर कॉमन लो, नीचे से लैम्डा स्क्वायर कॉमन लो, तो लैम्डा की पावर जीरो हो जाएगा। ये आएगा x square minus two y square plus x y upon x square. अगर ध्यान से देखें तो लैम्डा की power zero f x y, तो आप कहेंगे जीरो डिग्री का Homogeneous Equation है, ठीक। ये तो पहचान में आ गया, लैम्डा की पावर जीरो हो जानी चाहिए, नहीं लैम्डा को गायब हो जाना चाहिए और ये सेम फंक्शन दोबारा आ जाना चाहिए। आ गया। अब क्या तरीका होता है, ये पहचान में आ गया, इट इज होमोजीनियस। अब वही चीज़ है कि क्वेश्चन नंबर वन में y को we x put कर दो, पीछे हम कई बार पुट कर चुके हैं इसलिए हम डायरेक्ट लिख रहे हैं। तो y को we x करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, v plus x d v by d x is equal to y को we x कर रहे हैं तो आएगा x square minus two v square x square plus x into v x upon x square. V plus x d v by d x is equal to, calculation mistake बहुत कॉमन हो जाती है इसलिए ध्यान से करिएगा। यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, अंदर बचेगा one minus two v square plus v upon x square, x square cancel हो जाएगा, वी ये जो है ना इस वी को उधर शिफ्ट कर दो, तो x d v by d x is equal to one minus two v square plus v minus v, ये वी वी कट गया, इस पूरे वी के टर्म को इधर ले आओ तो d v upon one minus two v square is equal to d x upon x, integrate कर दो। और यहीं पे गाड़ी पर गाड़ी फिलहाल रुक जाती है क्योंकि इसके बाद हमको चलना पड़ता है अपने इनडेफिनेट इंटीग्रल में, वो हमें आना चाहिए। देखिए अगर ध्यान से देखिए भाई इसका इंटीग्रल कैसे होगा, तो ज़रा पहचानने की कोशिश करिए।
कुछ आ रहा है। देखिए अगर ये टू ना होता तो a square minus x square का इंटीग्रल लिखा हुआ है, लेकिन ये टू है तो इस टू को हटाओ। कैसे हटाएंगे, देखिए तरीका हटाने का। हटाने का तरीका ये है कि हम इसको टू हटाएंगे नहीं, रूट टू वी का स्क्वायर लिख देंगे, है ना। और इधर फिलहाल इंटीग्रल क्या हो जाएगा, लॉग एक्स, और सी को भी इसी के साथ मर्ज कर दो, लॉग सी फिलहाल बेचारा लॉग है तो वो भी लॉग हो जाएगा। अब रूट टू वी को कुछ मानो, let root two v is equal to t, तो root two d v is equal to d t, तो जहाँ पर डी वी है वहाँ one by root two d t हो जाएगा। जब यहाँ रखेंगे तो ये आ जाएगा आपका वन बाई रूट टू बाहर हो गया, ये आ गया d t upon one minus t square, और ये है लॉग, इसको सी एक्स कर दो, ठीक है। अब देखिए <clears throat> ये फार्मूला आपको बन रहा है one upon a square minus x square. अब ये आपको आना चाहिए, मैं यहाँ लिखे दे रहा हूँ। Integral one upon a square minus x square d x का फॉर्मूला होता है one upon two a log a minus x upon a plus x. Mod तो हर जगह लगाते हैं, बाई चांस हम नहीं लगा रहे हैं। तो ये ए यहाँ पर वन है और एक्स यहाँ पर टी है, तो वन अपान रूट टू, तो वन अपान टू ए यानी one upon two log <clears throat> one minus t upon one plus t is equal to log c x, ठीक है। यहाँ तक पहुँचिए पहले, ये आएगा one by two root two log t की वैल्यू रखिए उठा करके, तो आएगा one minus root two v upon one plus root two v is equal to log c x. देखिए सी अलग भी कर सकते हो, मतलब आंसर मैच नहीं हो रहा है तो लॉग एक्स अलग कर दो, प्लस लॉग प्लस सी अलग कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हम फिलहाल लॉग सी एक्स लिखा है तो लिखा रहने दो। अब रेस्पेक्ट दे दिया सी को तो दे दिया। अब वी का मान रख दो उठा करके, तो one by two root two log v की वैल्यू क्या है, <clears throat> y upon x upon one plus root two y upon x is equal to log c x. X को एलसीएम लेंगे, ये एक्स ऊपर नीचे कट जाएगा, तो आएगा one by two root two log, ये आएगा x minus root two y upon x plus root two y is equal to log c x. अब देखिए लॉग तो हट नहीं सकता, या तो टू रूट टू यहाँ मल्टीप्लाई में ले जाओ, उसको पावर में चढ़ाओ, तो इतनी भयंकर चीज़ काहे ले जाएंगे, तो यहीं पर आंसर को आप छोड़ देंगे। फिर हम बता रहे हैं कांस्टेंट का आंसर मैच कभी-कभी करता है, कभी-कभी नहीं करता है, तो उसमें आप चिंता ना करिएगा। This is your answer. Question number कौन सा है, फिफ्थ है शायद। <clears throat> ये क्वेश्चन है, पहला पहचान हमारे, हमारी ये है, पहली पहचान की क्या वेरिएबल आर सेपरेबल हो सकता है, नहीं हो पा रहा है, ठीक है। क्या करें हम, हम dx को उधर शिफ्ट करते हैं, तो आएगा x dy is equal to, यहाँ से dx कॉमन ले लेंगे तो आएगा y plus under root x square plus y square d x.
डी एक्स को उधर ले आओ और एक्स को उधर ले जाओ, तो आपका रिजल्ट आएगा d y by d x is equal to y plus under root x square plus y square upon x d x. Sorry, अब देखिए हमने कहा था पहले देख के आप पहचानिए कि ये होमोजीनियस है। देखो इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री टू है, लेकिन रूट लगा हुआ है, तो टू पे जब रूट चढ़ा देंगे, टू बोले तो स्क्वायर, स्क्वायर का रूट है वन पावर हो जाएगी जाकर के, तो इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री वन। अब मान आपको पहचानना चाहते हैं तो इसका नाम आप क्या देंगे, एफ एक्स वाई। आप क्या करेंगे, एक्स रिप्लेस करेंगे लैम्डा एक्स से और वाई रिप्लेस करेंगे लैम्डा वाई से। करिए रिप्लेस, तो ये क्या आएगा। अब आप कहेंगे इसको डिफ्रेंशिएट कुछ नहीं करना, केवल हम चेक करना चाहते हैं। हमने कहा था लैम्डा कैंसिल हो जाना चाहिए और ये फंक्शन दोबारा एज it is प्रकट हो जाना चाहिए। तो ये क्या आएगा, y को लिख दिया हमने lambda x plus under root lambda square x square plus lambda square y square upon lambda x. अब जरा देखिए ऊपर से हम लैम्डा स्क्वायर रूट में कॉमन लेंगे, बाहर लैम्डा आएगा, पूरे में लैम्डा कॉमन ले लेंगे, तो पूरे में लैम्डा कॉमन, ये क्या बचेगा, x plus under root x square plus y square upon lambda x. तो लैम्डा की वैल्यू जीरो हो जाएगी और ये दोबारा एफ एक्स वाई आ जाएगा। तो आप लिखेंगे जीरो ऑर्डर का, ऑर्डर न कहिए, जीरो डिग्री का ये होमोजीनियस इक्वेशन है। तो ये तो पहचान में आ गया कि होमोजीनियस है। अब इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करें, तो उसका तरीका क्या है, वही y को we x रखेंगे, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं, आप लेकिन डायरेक्ट नहीं करेंगे, एग्जाम में आपको लिखना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा, v plus x d v by d x is equal to y को we x लिखा plus under root x square plus v square x square upon x. ध्यान से देखिएगा, ऊपर से x कॉमन लेंगे इस ब्रैकेट से, रूट के अंदर से, रूट के बाहर x निकलेगा, पूरे से x कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा, v plus under root one plus v square upon x. यहाँ क्या आएगा, v plus x d v by d x. ये x x कट गया, ये v v कट जाएगा, तो यानी कि ये आ गया x d v by d x is equal to under root one plus v square. ये पूरा v का टर्म है तो ये डी वी के साथ आ जाएगा, तो क्या आएगा, डी वी के साथ आएगा under root one plus v square d, integral करेंगे और डी एक्स के साथ आएगा एक्स, इंटीग्रेट कर दो। अब इसका इंटीग्रल आपको आना चाहिए, क्या होता है फॉर्मूला आप चाहे लिख सकते हैं, we know that integral of one upon under root a square plus x square. ध्यान रखिए a square plus x square है, अगर a square minus x square होता तो this is sine inverse x upon a, ठीक है। A square plus x square होता है log x plus under root x square plus a square, ठीक। तो यहाँ अगर कंपेयर करें तो ए आपका वन हो गया और एक्स आपका ये हो गया। So By equation one, so by equation one ये क्या इंटीग्रल हो जाएगा, इसका आएगा log one plus under root one plus v square is equal to log x plus log c. Log हटा दो तो आएगा लॉग एक्स, क्या लिख रहा हूँ, one plus under root one plus v square is equal to log c x. अब दोनों तो आप एंटी लॉग ले लेंगे तो लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर एक्स होता है ना, तो यहाँ पर v करिए भाई, कांस्टेंट नहीं होता यहाँ पर, सॉरी, लॉग हटा दीजिएगा तो क्या आएगा, v plus under root one plus v square is equal to c x. V का मान क्या है, वाई अपान एक्स, तो ये हो जाएगा y upon x plus under root one plus y square upon x square is equal to c x. X यहाँ पे एलसीएम लीजिए तो y upon x plus under root ये आएगा x square plus y square और अपान एक्स स्क्वायर का एक्स हो जाएगा। एक्स एलसीएम ले लो तो y plus under root x square plus y square is equal to c x square. तो दिस इज योर आंसर। ये अपान वाला एक्स उधर जाके एक्स स्क्वायर हो गया। तो this is the solution of question number 6। Okay, देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेवेंथ इसके पीछे वाले वीडियो, वीडियो में पीछे एक क्वेश्चन है, x d y by d x minus y plus x sine y upon x बराबर जीरो। समझिएगा, पहली बात तो वेरिएबल सेपरेबल है नहीं, मतलब y के फंक्शन डी वाई के साथ और x के फंक्शन डी एक्स साथ नहीं आ रहे हैं, तो हम डी वाई डी एक्स निकालते हैं पहले, ये तो है ही डी वाई डी एक्स। तो x d y by d x is equal to y minus x sine y upon x, और ये एक्स जो है ना अपान में लिख दो और इसका नाम लिख दो एफ एक्स वाई। अब हम पहले पहचान रहे हैं कि भाई ये होमोजीनियस है कि नहीं है, तो आप जानते हैं एक्स को लैम्डा एक्स करोगे तो अपने आप होमोजीनियस आ जाएगा, हम पहचान नहीं रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप कर लेंगे। y को we x रख दीजिएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, v plus x d v by d x is equal to y को we x लिखा minus x sine v x upon x upon x, ऊपर से x कॉमन ले लिया, ये x x कट गया तो आ गया <clears throat> v minus sine v upon x, x x cut गया, यहाँ है v plus x d v by d x, ये v और v कट जाएगा तो आ गया x d v by d x is equal to minus sine v, sine v v का फंक्शन है वो डी वी के साथ आ जाएगा तो आएगा d v upon sine v is equal to minus d x upon x. इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, ये आपका एक्चुअली में लिखा क्या है, ये कॉसेक वी लिखा है, cosec v d v is equal to minus, ये हो जाएगा लॉग एक्स, और सी को भी हम फिलहाल लॉग लिखेंगे, लॉग सी। अब देखिए <clears throat> कॉसेक एक्स का इंटीग्रल क्या पढ़ा है आपने, इंटीग्रल क्लियर होना चाहिए। देखिए log cosec x minus cot x, तो इसका हो जाएगा, चूंकि इंटीग्रल क्लियर है इसलिए हम इसको बता रहे हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि मेन होता है आपको यहां तक पहुंचाना, ये वैल्यू रखने के बाद में यहां तक पहुंचाना कि ये वैल्यू रखी जाएगी, इसके बाद कैलकुलेशन, इसके बाद Integration, जो कि आर डी शर्मा में बत्तीस एक्सरसाइज तक आपने किया होगा। रखो यहाँ पर, कॉसेक का होता है log cosec v minus cot v is equal to log minus log x plus log c. अब जरा समझिएगा, हम इसमें लॉग हटाएं, जो भी पहले हटा देते हैं। अच्छा देखिए ये आएगा लॉग, अब चूंकि माइनस का है लॉग एक्स इधर ले आइए, log cosec v minus cot v into x, into में आ जाएगा ना, प्लस में है, is equal to log c. अब लॉग लॉग हटा दो तो क्या वैल्यू आ जाएगी, cosec v minus cot v into x is equal to c. देखिए वैसे तो आप यहाँ पर v का मान रख दो, आंसर आ गया, लेकिन कभी-कभी हमने कहा ना कि फॉर्मेट चेंज होता है तो थोड़ा सा कैलकुलेशन कर लेते हैं। देखो ये लिखा है वन अपान साइन वी, ये लिखा है cos v upon sine v, तो यानी कि अब जो एलसीएम लेंगे तो one minus cos v upon sine v लिखा हुआ है, है ना, और इंटू एक्स बराबर सी। आपने पढ़ा है कि वन का सबसे बड़ा दुश्मन कॉज होता है, कॉज वन को कैंसिल करेगा, करेगा मतलब करेगा, तो इसको लिखेंगे one minus one plus two cos square v by two, और साइन वी को लिखेंगे two sine v by two into cos v by two into x is equal to c. अब आप कहेंगे अगर आंसर यहीं पे छोड़ दें और वी को वाई अपान एक्स कर दें, नहीं चलेगा, चलेगा, आंसर मिसमैच नहीं है, ठीक है। लेकिन मान ले कभी प्रूफ ज़्यादातर ट्रिग्नोमेट्री है तो कुछ ना कुछ कैलकुलेशन करके ही आपको प्रूफ दे दिया, तब क्या करोगे, तो वन वन कट गया, टू टू कट गया, एक कॉस से एक कॉस कट गया, है ना। ये क्या आ गया आपका कॉट वी बाई टू आ गया, ये आ जाएगा कॉट वी बाई टू। भगवान करे कैलकुलेशन कहीं मिस्टेक ना हो रही हो, हमसे बहुत हो जाती है। Cot v by two into x is equal to c, v का मान रख दो x cot y upon two x is equal to c. तो इस फॉर्मेट में अब आंसर को छोड़ सकते हैं, ठीक है। अब इन्होंने यहीं पे रख दिया आंसर उठा करके, तो यहीं रखना तो यहीं ना रख दो जा करके, क्या के लिए साइन और कॉस चेंज किया आपने, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर एट्थ है और नाइन्थ इसके पीछे हम बता चुके हैं। Next in the next video फिर मुलाकात होती है, कुछ ऑफलाइन कुछ ऑनलाइन वीडियो मिक्स होंगे। राइटिंग थोड़ी सी गंदी है, लेकिन अगर आपको लगे कि ये आपके लिए लाभदायक है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो फिर गुड नाइट।